नमस्कार, हिंदी लर्निंग चैनल पर आपका स्वागत है। आज आशिमा महाजन हिंदी लर्निंग चैनल पर लेकर आई है कृतिका संस्कृत पाठ्यपुस्तक Class 7 के स्टूडेंट्स के लिए चैप्टर नंबर 1 सुभाषितानि। अच्छे अच्छे वचनों से बच्चों को प्रेरित करेंगे। आज आपकी बुक का पहला चैप्टर अपलोड होने जा रहा है। धीरे धीरे सारे चैप्टर अपलोड होंगे। आप अपने फ्रेंड्स को चैनल के साथ जोड़िए, चैनल का लिंक शेयर कीजिए और जिस भी बच्चे का भाई बहन क्लास 8 में पढ़ता है और यही बुक लगी हुई है तो उसके कुछ चैप्टर मेरे चैनल पर अपलोडेड हैं, आप वो भी देख सकते हैं। ओके स्टूडेंट्स, तो चैप्टर स्टार्ट करते हैं। ध्यान से व्याख्या को सुनिएगा। पुस्तक स्था तू या विद्या परहस्तगतम धनम कार्यकाले समुत्पन्ने नासा विद्या नात धनम। पुस्तक स्था यानी कि पुस्तक में स्थित, यानी कि पुस्तक में रखी हुई। ओके, तू या विद्या, पुस्तक में रखी हुई विद्या, परहस्तगतम धनम दूसरे के हाथ में गया हुआ धन, कार्यकाले यानी कि समय आने पर, काम के समय पर, समुत्पन्ने ना सा विद्या ना तद्धनम, समय आने पर या समय काम पड़ने पर ना वह विद्या काम आती है और ना ही वह धन काम आता है। फिर से बोल रही हूं, पुस्तक में रखी हुई विद्या और हाथ में रखा हुआ धन, दूसरे के हाथ में जो धन जाता है, दूसरे के हाथ में गया हुआ धन कभी भी सही समय पर काम नहीं आता है। कार्यकाले समुत्पन्ने नासा विद्या ना तद्धनम, यानी कि वह विद्या और वह धन जरूरत के समय में कभी भी काम नहीं आता। ओके, माता शत्रु पिता वैरी येन बालो ना पाठित है ना शोभते सभा मदे हंस मदे बको यथा। कहता है येन बालो ना पाठित है, जो बच्चों को नहीं पढ़ाते, माता शत्रु पिता वैरी, ऐसे माँ बाप बच्चों के शत्रु हैं या शत्रु के समान हैं। ना शोभते सभा मध्य, सभा के बीच में, हंस मध्य बको यथा, जैसे हंसों के बीच में एक बगुला होता है ना, तो विद्वानों की सभा में अनपढ़ व्यक्ति कभी भी सम्मान नहीं पा सकता, वहीं हंसों के बीच एक बगुले के साथ भी ऐसा ही होता है। फिर से सुन लो, जो माता पिता अपने बच्चों को पढ़ाते नहीं हैं, ऐसे माँ बाप क्या हैं, बच्चों के शत्रु के समान। और विद्वानों की सभा में, सभा मध्य ना शोभते, विद्वानों की सभा में अनपढ़ शोभा नहीं देते। हंस मध्य बको यथा, जैसे हंसों के बीच बगुला। Okay clear. अलसस्य कुतो विद्या, आलसी को विद्या कहां, कुतो मतलब कहां, अविद्यस्य कुतो धनम, बिना विद्या के धन कहां, अब पढ़ोगे ही नहीं तो धन कैसे कमाओगे, राइट। अधनस्य कुतो मित्रम, बिना धन के मित्र कहां, अमित्रस्य कुतो सुखम, बिना मित्र के सुख कहां, यानी कि सारा सुख कहां है, मित्रता में।
हस्तस्य भूषणम धनम, कहता हाथों की शोभा किसमें है? दान देने में। ओके, हाथों का जो आभूषण है, गहना है, वो क्या है? दान देना। सत्यम कंठस्य भूषणम, सच बोलना गले का आभूषण है, गहना है। श्रोत्रस्य भूषणम शास्त्रम, कहता सुनने वाले का जो सुनता है, श्रोत्रस्य, श्रोत्रस्य भूषणम शास्त्रम, श्रोता के लिए शास्त्र यानी कि विद्या आभूषण है। भूषण किम प्रयोजनम, भूषण का अन्य किसी आभूषण का क्या प्रयोजन। फिर से सुन लीजिए, हाथों की शोभा किससे होती है? हाथ का भूषण दान है। कंठ का भूषण क्या है? गले का भूषण सत्य बोलना। शास्त्र क्या है? श्रवण कान का भूषण, ठीक है, कि शास्त्रों को सुनना, शास्त्र श्रवण कहते हैं, शास्त्रों को सुनना कान का भूषण है। अन्यथा भूषणों का प्रयोजन ही क्या है? मतलब गहनों का और क्या काम है? कोई नहीं काम है। उद्यमेन ही सिद्ध्यंती कार्यानि ना मनोरथ है, नहीं सुप्तस्य सिंहस्य प्रविशन्ते मुखे मृगा। शुरू करेंगे नहीं सुप्तस्य, सुप्तस्य मतलब सोए हुए, सिंहस्य मतलब शेर के, प्रविशंति प्रवेश करते हैं, मुखे मतलब मुख में, मृगा मतलब जो भी पशु हैं, ठीक है, वैसे हिरन होता है मृगा। जिस प्रकार सोते हुए सिंह के मुंह में मृग स्वयं नहीं प्रवेश करता, उसी प्रकार उद्यमेन ही सिद्ध्यंती कार्यानि ना मनोरथे। केवल मनोरथ क्या होता है? इच्छा। केवल मनोरथ करने से, इच्छा करने से सफलता प्राप्त नहीं होती। कार्य कैसे सिद्ध होते हैं? उद्यम से। मेहनत करनी पड़ती है, कार्य को सिद्ध करने के लिए मेहनत करनी पड़ती है, hard work. Have you ever heard of a deer coming and entering the mouth of a lion while he sleeps? जब वो सोता है, आपने कभी एंटर होते हुए देखा है उसे? नहीं ना। तो हमें क्या करना चाहिए? सक्सेस को अगर पाना है, हार्डवर्क करना चाहिए और डेडिकेशन से करना चाहिए। ओके स्टूडेंट्स, अष्टादश पुराणेषु व्यासस्य वचनद्वयं परोपकाराय पुण्याय पापाय परपीड़नम। अठारह पुराणों में व्यास जी के दो ही वचन है, वचन द्वयम दो ही वचन है। व्यासस्य षष्ठी विभक्ति है, व्यास के, व्यास जी के दो ही वचन है। परोपकार पुण्याय, परोपकार पुण्य में है, यानी कि दूसरों के प्रति उपकार करना ही पुण्य है। पापाए परपीड़नम, और दूसरों को पीड़ा पहुंचाना पाप है। ओके स्टूडेंट्स, क्लियर? दूसरों को दुख देना क्या है? पाप के समान, और दूसरों का भला करना क्या है? पुण्य के समान। ये शाम न विद्या न तपो न दानम ज्ञानम न शीलम न गुणो न धर्म ते मर्त्य लोके भुवि भारभूता मनुष्य रूपेण मृगाश्चरन्ति।
कहते जिसके पास ना विद्या है, ना तप है, ना दान है, ना ज्ञान है, ना अच्छा आचरण, यानी कि ना शील है, ना गुण है, ना धर्म है, वह मनुष्य कैसा जीवन व्यतीत करते हैं जैसे एक मृग हो, यानी कि मरते लोके वे, ते का मतलब वे, मरते लोके धरती पर, भुवि भारभूता, वे धरती पर बोझ बनकर मनुष्य के रूप में पशुओं की तरह घूमते हैं। ओके, क्लियर? जिसके पास विद्या, तप, ज्ञान, शील, गुण और धर्म में से कुछ नहीं, वो मनुष्य कैसा जीवन व्यतीत करता है? जैसे धरती का भार हो, पशुओं के समान हो। चलिए आइए एक्सरसाइज करते हैं। I hope सुभाषितानि का अनुवाद आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। एक्सरसाइज में पहला क्वेश्चन है, ना पाठिता बालक कुत्र न शोभते, ना पढ़ा हुआ बालक कहाँ शोभा नहीं पाता? सभा के मध्य में, यानी कि कोई मीटिंग होगी तो वहां उसका क्या लाभ है, उसे तो आता ही नहीं कुछ। कस्य सुखम कुतः, किसका सुख कहाँ है? अमित्रस्य सुखम कुतः, बिना मित्र के सुख कहाँ। कंठस्य भूषणम किम, कंठ का, गले का भूषण क्या है? सत्यम। ठीक है, कंठ का भूषण क्या है? गले का भूषण क्या है? सच बोलना। उद्यमेन कानी सिद्ध्यंती, उद्यम से यानी कि मेहनत से क्या सिद्ध होता है? कार्याणि। परोपकार है कस्मै भवती, परोपकार किसमें होता है? पुण्य के लिए होता है, परोपकार है पुण्याय भवती। पूर्ण वाक्य में उत्तर दीजिए, कैसा धन धन नहीं होता? दूसरे के हाथ में गया हुआ धन धन नहीं होता। पर हस्तगतम धनम धनम न भवती। कस्य विद्या कुतः, किसकी विद्या कहाँ है? आलस्य, अलसस्य कुतो विद्या, आलसी को विद्या कहाँ। ठीक है, किसको विद्या कहाँ? आलसी को विद्या का। जो आलसी करता रहेगा, पढ़ेगा नहीं, तो विद्या कहाँ मिलेगी उसे? सुनने वाले का भूषण क्या कहा गया है? श्रोत्रस्य भूषणम शास्त्रम, कथितम भी लिख सकते हैं इसके बाद। ओके, मरते लोके यानी कि धरती पर, भूवि के भारभूता, धरती पर कौन बोझ के समान है? तो मनुष्य मरते लोके भुवि भारभूता संति। व्यास के दो वचन क्या हैं? परोपकार है पुण्याय पापाय पर पीड़नम। ओके, श्लोकों को, श्लोकों के जो अंश है उनका उचित मेल करना है। कार्यकाले समुत्पन्ने यानी कि समय आने पर, ठीक है, कार्यकाले काम का समय, समुत्पन्ने आने पर क्या होता है? कार्यकाले समुत्पन्ने ना सा विद्या ना तद धनम, ना वह विद्या काम आती है ना वह धन काम आता है। माता शत्रु पिता वैरी, किनके? जो बालकों को नहीं पढ़ाते, जैन बालो ना पाठित है। श्रोतस्य भूषणम शास्त्रम, सुनने वाले के लिए भूषण क्या है? शास्त्र। तो भूषण का क्या प्रयोजन है? ज्ञानों का। नहीं सुप्तस्य सिंहस्य, सोते हुए शेर के मुख में नहीं जाता क्या? पर विशंते मुखे मृगा। परोपकार पुण्याय पापाय पर पीड़नम।
Frame the question on the basis of underline words. येन बालो ना पाठिता, कहता किससे बालक नहीं पढ़ाए जाते, कौन बच्चों को नहीं पढ़ाता। क्वेश्चन क्या बनाना है, केन बालो ना पाठिता, ठीक है। और ये विभक्ति किम की विभक्ति चलती है प्रश्न निर्माण में, तो किम का पुल्लिंग शब्द अगर आप याद कर लेंगे तो स्त्रीलिंग याद कर लेंगे तो क्या होगा, येन पे एंड हुआ है तो आप केन लगा देंगे, अस्य पे एंड हुआ तो कस्य लगा देंगे। तो किम की विभक्ति अच्छे से याद कर लीजिए, ठीक है। जो बालकों को नहीं पढ़ाते तो कौन बालकों को नहीं पढ़ाते, ये क्वेश्चन बन गया। हाथ का भूषण दान है, किसका भूषण दान है? शेर के मुख में पशु प्रवेश करते हैं, तो शेर के मुख में क्या प्रवेश करते हैं? का। अब मृगाहा है यहां पर, तो किम की विभक्ति है, बहुवचन लग गया का। ओके, क्या कहू के, ये होता है ना, तो आपका का जो है वो बहुवचन लग गया। अठारह पुराणों में व्यास के दो वचन हैं, तो किसमें? केशु, पुराणेशु पे खत्म हुआ, किम की विभक्ति केशु व्यासस्य वचन द्वयम। किस, किसके? व्यास के दो वचन, किसके, कौन से व्यास के दो वचन है, ठीक है। अठारह पुराणों में व्यास के दो वचन है। ओके, किनमें व्यास के दो वचन है, ये क्वेश्चन बना आपका। वे मृत्यु लोक में किसके समान है? बोझ के समान। तो कौन मृत्यु लोक में, यानी कि कौन धरती पर बोझ के समान है, तो के बन गया आपका क्वेश्चन। विद्या प्रथमा विभक्ति है, एक वचन है। भूषण है तृतीया विभक्ति है, बहुवचन का शब्द है ये। ओके, मुखे, अब मुखे आप राम की विभक्ति अगर याद की होगी तो रामे वर्ड सप्तमी में आता है, सप्तमी एक वचन हो गया। मृगाहा प्रथमा विभक्ति है, बहुवचन का शब्द है, मृग है मृगौ मृगाहा। सिंहस्य षष्ठी विभक्ति है, एक वचन का शब्द है। कहता है कैसे माता पिता बालक के वैरी होते हैं, तो जो बच्चों को नहीं पढ़ाते, येन बालो ना पाठित है, पाठित है, ऐसे माता पिता, एतादृशो माता पितारो बालकस्य वैरिनो भवता है। उसके बाद आपको सारा वही लिखना है जो आंसर क्वेश्चन में लिखा हुआ है, एतादृशो के बाद माता से लेकर भवता तक, ठीक है। समय आने पर कैसा धन धन माना जाता है, तो समय आने पर दूसरे के हाथ में गया हुआ धन धन नहीं माना जाता। ओके, ये क्वेश्चन था, यहाँ पे न भी आना था क्वेश्चन में। विद्या आदि से हीन लोग मनुष्य के रूप में कैसे विचरण करते हैं, तो विद्या आदि से हीन लोग मनुष्य के रूप में मृग के समान विचरण करते हैं। भूषण का क्या प्रयोजन है, इसका क्या आशय है, तो भूषण का कोई भी प्रयोजन नहीं है, किमपि प्रयोजनम नास्ति। तीसरे श्लोक, तीसरे श्लोक में सुख का मूल क्या कहा है, मित्रता सुखस्य मूलम कथितम। तो यहां पर आपका चैप्टर वन हुआ फिनिश, चैप्टर टू है अस्माकं देश है, वो भी जल्दी लेकर आपके सामने प्रस्तुत होंगे। पहले आप अपने दोस्तों के साथ ज्यादा से ज्यादा वीडियो शेयर कीजिए, अच्छे से व्यूज आएंगे तो सेकंड चैप्टर जल्दी ही मैं अपलोड करूंगी। Okay students, good bye.